लगा लेते हैं। <coughs> बाकी सेमेस्टर तीन में जो अभी मैं बातें बताने वाला हूं, सेमेस्टर तीन में तो पूरी किताब ही इस पे है फाइनेंशियल मैनेजमेंट की आपकी। चलिए सर, नॉर्मल अगर मैं बात करूं तो अभी आप सभी बच्चे जो होंगे, अगर मैं आपको बैक डेट पे ले जाऊं, आपको ले जाता हूं, सपोज मैं टेंथ क्लास, टेंथ से थोड़ा पहले ले जाते हैं, टेंथ तो आपके कोरोना वोरोना में निकल गया, आपको पता ही नहीं है कुछ। अगर आपको याद है आपका फिफ्थ क्लास, अगर आपको याद हो आपका फिफ्थ क्लास, यानी अभी आप हो तेरह, यानी आठ साल पहले की कहानी, ठीक है ना। आठ साल पहले की कहानी अगर मैं बात करूं तो आप बहुत छोटे भी थे और उस टाइम पे आपको घर वाले पचास सौ रुपए दिया भी नहीं करते थे, ठीक है। और उस टाइम पे आप रजिस्टर खरीदने जाते होगे, पेन खरीदने जाते होगे, बहुत सारी चीजें खरीदने जाते होगे। उस टाइम पे अगर आपको बीस रुपए वाला रजिस्टर देखते तो बहुत मोटा रजिस्टर हुआ करता था बीस रुपए में। और आज के दिन बीस रुपए में जो रजिस्टर है, पहले मान लेते हैं मोटा रजिस्टर था और आज ये रजिस्टर इतना हो गया है, हाफ। जो पहले तीस रुपए में आता था एकदम बढ़िया सा रजिस्टर, आज वो शायद सत्तर रुपए का हो चुका है। कहानी बदल गई है। यानी हमारा जो परचेजिंग पावर है, परचेजिंग अगर बात करें सामान, और शायद आप सामान का भी रेट का मैं बताऊं तो उस टाइम पे पेट्रोल हुआ करता था तीस रुपए लीटर, अब है एक सौ दो रुपए लीटर। तो यानी सर रुपए के साथ साथ अगर बात करूं तो रुपए कल के तीस रुपए और आज के तीस रुपए में हमारा रुपए के वैल्यू कम हो गया है, रुपए के वैल्यू में डेप्रीशिएशन लग गया है। और ये इसलिए लगा है महंगाई की वजह से। पहले आप <clears throat> कुछ भी चीज लेते होगे तो सौ रुपए में वो चीजें आ जाती होगी, लेकिन आज के टाइम पे सौ रुपए में वो चीज नहीं आएगी, वही चीज दो सौ या तीन सौ का हो गया होगा। उसके पीछे रीजन क्या है, लॉजिक क्या है? सर रीजन ये है कि महंगाई रेट बढ़ता जा रहा है, महंगाई बढ़ता है सामान बढ़ता है, महंगाई जैसे बढ़ता है आपकी इनकम बढ़ जाती है, तो वो आपस में कंपनसेट हो जाता है। हम पीछे की बातों को छोड़ते जाते हैं। जैसे मान लो जब आप आठ साल पहले होगे ना तो आप अपने पेरेंट्स से सैलरी पूछिएगा, जॉब करते होंगे, अगर मैं आठ साल पहले करूं तो पांच हजार रुपए, छह हजार रुपए या पंद्रह हजार रुपए एकदम मैक्सिमम बढ़िया सैलरी हुआ करता था। पंद्रह हजार में सब कुछ ठीक ठाक था। और अगर कोई इस टाइम पे मेरे पास बारहवीं पास करके बोलता सर मुझे जॉब की जरूरत है, तो मैं उसको देता पच्चीस सौ दो हजार रुपए, इससे ज्यादा नहीं देता। मैक्स टू मैक्स पच्चीस सौ रुपए सैलरी देता मैं महीने का। और उस टाइम पे वो खुश था, सही है सर पच्चीस सौ रुपए मिल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कर लेंगे।
महँगाई बढ़ी, अगर मैं आज भी उस बच्चे को बोलूं आपको 2500 दूँगा तो बोलेगा 2500 में कुछ नहीं होगा सर। तो आज मुझे उसे सैलरी देना पड़ रहा है 5000 रुपए, यानी मैंने सैलरी डबल नहीं किया उनका। आपको लग रहा है कि पहले मैं 2500 दिया करता था, अब मैं 5000 दे रहा हूँ। नो, आप सिर्फ और सिर्फ कंपनसेट कर रहे हो उसके वैल्यू के रुपए को जो डिप्रिशिएट हुआ है। बैंक में भी आप एफडी करते हो ना, तो एफडी पे कभी भी इंटरेस्ट मिलता ही नहीं है। आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट में जब पढ़ोगे तो उसमें सच्चाई पता चलेगा, अरे यार ब्याज तो मिला ही नहीं, हम तो घाटे में रहते हैं जो घर वाले पैसे जमा करते हैं। क्योंकि आपने 10 साल पहले 1 लाख रुपए जमा करा और आज आपके वो 2 लाख हो गए, आप तो खुश हो जाओगे पैसे डबल हो गए, लेकिन सामान भी तो नहीं आ रहा ना उस 2 लाख में। आप 1 लाख रुपए में एक जमीन खरीद सकते थे 10 साल पहले, आज तो वो 6 लाख रुपए की जमीन हो गई है, तो आप तो नुकसान में रहे। आपको लग रहा है कि मेरे पैसे क्या हो गए डबल, लेकिन एक्चुअल में डबल नहीं हुआ, कहीं ना कहीं आपको नुकसान ही है उसमें। तो इसलिए हम निकालते हैं एक एन्युटी फैक्टर। मैं कैलकुलेटर पे भी निकालना सिखा दूँगा एन्युटी फैक्टर, बाकी हर बार सवाल में गिवन होगा। फर्क ये रहेगा एन्युटी फैक्टर वाले goodwill में, यानी मैं बोलूं कि 1 रुपए आज की डेट पे कितना होगा, 1 रुपए, दूसरे साल में 1 रुपए शायद 1 रुपए से कम की वैल्यू हो जाएगी, यानी हो जाएगा मान लेते हैं 9 पैसे। तीसरे साल में ये शायद 8 पैसे हो जाए, चौथे साल में शायद ये 0.8 या 7 9 पैसे हो जाए, ऐसा कुछ होगा। यानी जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा उस 1 रुपए की वैल्यू कम होती जाएगी। अगर आप किसी को आज उधार देते हो, आप उधार देते हो 100 रुपए और वो बोले मैं 10 साल बाद आपके पैसे वापस दे दूँगा, तो द-, 100 रुपए ही दूँगा तो फायदा नहीं है। अगर वो बोलता है मैं 200 रुपए दे दूँगा तो आप सीधा बोल सकते हैं एहसान नहीं कर रहा, 10 साल बाद 200 रुपए में तो वही चीज खरीद पाऊँगा जो आज 100 में खरीद रहा हूँ, तो तूने कुछ एक्स्ट्रा नहीं दिया मुझे, ठीक है ना। तो अब बात करते हैं सर, इसके अंदर भी दो मेथड्स आ जाते हैं। एक आ जाता है average profit के हिसाब से एन्युटी, एक आ जाता है सुपर। बड़ा आसान सा है, छोटा सा टॉपिक है। एक आ जाता है average profit के अकॉर्डिंग, एक आ जाता है सर सुपर profit के अकॉर्डिंग। <coughs> सर आपका average profit के हिसाब से goodwill क्या होता है? Goodwill is equal to average profit into में नंबर ऑफ परचेज ईयर। तो अब इनटू में नंबर ऑफ परचेज ईयर नहीं होगा, इनटू में होगा एनईटी, एनयूटी वैल्यू, और ये वैल्यू गिवन होगा। जैसे नंबर ऑफ परचेज ईयर आप निकालते थे या सवाल में गिवन था, बताइए। Number of purchase year given होता था 4 साल 5 साल, लेकिन अब ऐसे होना नहीं, होने वाला नहीं है आपको, मतलब कि गिवन होता था, अब एन्युटी वैल्यू दे देगा 5 साल का इतने परसेंट, यानी आपको दे देगा कि 5 साल बाद 10% के हिसाब से ये वैल्यू होगा। सेम सुपर profit के हिसाब से goodwill क्या होता था सर? सुपर profit के हिसाब से goodwill क्या होता था? सुपर profit इनटू में नंबर ऑफ परचेज ईयर, आप कर देंगे इनटू एन्युटी।
सर ये एन्युटी क्या है? जो पैसे हमें फ्यूचर में वही बेनिफिट्स पहुंचाएगा जो कि मुझे आज दे रहा है, उसे एन्युटी वैल्यू बोलते हैं। यानी फ्यूचर वैल्यू को हम annuity वैल्यू बोलते हैं। अगर मान लिया जाए आज की डेट पे एक पेन आपको पांच रुपए का मिल रहा है और फ्यूचर में अगर वो आपको कितने का मिलेगा, दस रुपए का मिलेगा, तो अगर आपको फ्यूचर में पांच रुपए ही कोई देता है तो वो आपका नुकसान है। आपको कितना लेना चाहिए उससे फ्यूचर में, दस रुपए। ठीक है, तो goodwill निकालना क्या है, जहां पे नंबर ऑफ परचेज ईयर लिखते थे वहां पे क्या लिख दोगे, annuity वैल्यू। annuity वैल्यू यानी प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, इसको प्रेजेंट वैल्यू भी बोल दिया जाता है कई बार। सर प्रेजेंट वैल्यू निकालने का ना, इसको पीवीएफ भी बोल दिया जाता है, PVAF, present value annuity factor, इसको ये भी बोला जाता है, प्रेजेंट वैल्यू annuity फैक्टर बोला जाता है। तो इसको अगर निकालना है तो जैसे अगर दस परसेंट, सवाल कहता है भैया दस परसेंट है और पांच साल बाद, दस परसेंट है और पांच साल के बाद हमें प्रेजेंट वैल्यू annuity फैक्टर अगर निकालना हो, और प्रेजेंट वैल्यू annuity पीवीएफ नहीं लिख के सीएफ कर देते हैं, क्योंकि आपको क्यूमुलेटिव की जरूरत पड़ेगी, सीएफ कर देंगे, PVCF present value cumulative factor हो जाता है। तो ये कुछ एक वर्ड अगर आ जाए सवाल में तो आप कर सकते हैं। तो कैसे निकालेंगे पांच सालों का कैलकुलेटर पे, हालांकि ये चीजें मैं एक्स्ट्रा बोल रहा हूं, सवाल आएगा एग्जाम में आपका नहीं आएगा कि आप निकाल के दिखाओ, आएगा। कैसे निकालोगे आप कैलकुलेटर पे, वन डिवाइडेड बाय आपका दस परसेंट है तो वन प्लस में जीरो पॉइंट वन कर दोगे। ठीक है, मैं कैलकुलेटर पे बता देता हूं, जिन बच्चों को दिख रहा होगा समझ जाएंगे, और जिनको नहीं समझ में आएगा बार बार वीडियो देखेंगे समझ में आ जाएगा। वन डिवाइडेड बाय वन पॉइंट वन आ गया। अब पांच बार इक्वल टू दबाना है क्योंकि पांच साल है ना, एक दो, ये कितने हो गए, तीन हो गए, ये पहले तो था ही तीन, नहीं दो, तीन चार, एक मिनट मैंने गलत तो नहीं कहता, one divided one point one, एक साल, दो तीन चार पांच, पांच साल हो गया। इसके बाद जीटी प्रेस करना है, आपके कैलकुलेटर में होगा तो कामयाब रहेगा, नहीं तो फिर नहीं होगा। तो पांच साल बाद जो होगा ना, आप एक एक रुपए लोगे ना तो ये आएगा three point seven nine zero, जबकि आपका देखा जाए एक रुपए वैल्यू पांच साल में तो हर साल एक एक रुपए पांच रुपए होना चाहिए, लेकिन वो सब फैक्टरिंग करके ये वैल्यू ना आपको गिवन होगा सवाल के अंदर। मैं इस पे ज्यादा आपका ध्यान नहीं भटकाना चाहता, कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना चाहता। goodwill का मतलब बहुत बेसिक सा है, average profit के हिसाब से पूछे, average profit इनटू में annuity वैल्यू। चलिए देखिए सवाल में ना आपको दे रखा है, आप ध्यान से देखेंगे सवाल में क्या कहता है, कहता है profit taking the present value, present value of annuity factor five year दस परसेंट के हिसाब से ये दे दिया इसने। और देखो आप कहीं ना कहीं तो मेरा रेट देखो और इसका रेट देखो सेम ही है।
तो इसने भी वैसा ही निकाला होगा, लेकिन अभी first year semester second semester में बोला गया कि बच्चों आपको ध्यान नहीं देना कैसे निकाला जाएगा, ये अभी हम निकाल के देंगे। थर्ड सेमेस्टर में हम तो पूरी निकलवाएँगे हर जगह पे, तो वो थर्ड सेमेस्टर जब फाइनेंशियल मैनेजमेंट आएगा तब सीखोगे सारी वैल्यू निकालना। ठीक है, समझ में आई बात आपको? तो सर ये हमेशा वैल्यू देगा, तो आपको क्या निकालना है, goodwill. फटाफट देख लेते हैं, एक सवाल करेंगे आपको क्लियर हो जाएगा। कुछ भी नहीं है सर इसके अंदर, कुछ भी नहीं है एन्युटी वाले में। मैं तो कहता हूँ जिसको इस पूरे चैप्टर में आप पता है क्या नोटिस करोगे सर, जिसको आ गया कैपिटल एम्प्लॉयड निकालना उसको सब कुछ आ गया, ठीक है ना। चलिए, कहता है net profit of the company after the providing tax five year का दे रखा है आपको दिस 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 और दिस, यानी पाँच सालों का profit. तो average profit निकाल ले। average profit क्या होगा, चालीस, बयालीस, पैंतालीस, छियालीस और सैंतालीस और डिवाइडेड बाय पाँच, बता दीजिए कितने, एवरेज, एवरेज एक बयासी कैसा आएगा, पैंतीस सात सौ बीस, पैंतीस भी नहीं आएगा, पता नहीं क्या कर रहा हूं मैं। चालीस, बयालीस, पैंतालीस, छियालीस, चौवालीस हजार average profit आ गया। ठीक है, आगे कहता है the capital employed of the business चार लाख। अब तो मजे आ गए, दिए कैपिटल एम्प्लॉयड आ गया, तो नॉर्मल profit भी निकाल सकते हो ना। Normal profit is equal to capital employed कितने दे रखे हैं, चार lakh. The return ten percent, low ji low, super profit आ जाएगा। क्या एवरेज गलत है? नहीं, अगर आपको कैपिटल एम्प्लॉयड क्वेश्चन में दोगे दे देगा तो आप मान के चलना वो एवरेज करके दे रहा है। अगर नहीं देगा, आप बैलेंस शीट से अगर निकाल रहे हो तब आपको निकालना है। ठीक है, आगे कहता है it is expected the company will be able to maintain the profit next five year. ठीक है भाई, तू इतना ही कमाएगा। Calculate the value of goodwill business on the basis of annuity super profit taking the present value. ठीक है सर, सुपर profit के हिसाब से निकालना है तो पहले जान लो सुपर profit. तो सर सुपर profit क्या होगा, average profit माइनस में normal profit is equal to चार हजार। goodwill कैसे निकालते हैं बताओ? Goodwill is equal to super profit into में तो सुपर profit कितने हैं? एन्युटी वैल्यू बताओ, थ्री पॉइंट बताओ, ये आ गया पंद्रह एक सौ बीस। कोई मुश्किल है क्या ये annuity में? ये बारहवीं क्लास में नहीं करा था, तो अगर बारहवीं क्लास में आ भी जाए तो क्या हो जाता, बस यही तो करना, तो वो भी तब भी सीख लेते हैं। अब इसको average profit के हिसाब से भी पूछ लेता तो मैं क्या करता, average profit निकाला है ना, पूछ लेता तो, तो average profit के हिसाब से भी मैं निकाल देता हूं। मैं एक्स्ट्रा काम करके चलता हूं कि आपको पता चल जाए। average profit के हिसाब से goodwill क्या होता है sir? Goodwill is equal to average profit into में annuity. Average profit is 44 into में annuity 3 पॉइंट, ये आ जाता हमारा एक लाख। सर इतने का फर्क? जी हाँ, कभी भी देखो कैपिटलाइजेशन मेथड में तो सेम आता है आंसर, लेकिन आपका जो average profit या सुपर profit के हिसाब से होता है उसके अंदर हमेशा आंसर में डिफर रहेगा। मैंने दोनों कर दिया, ठीक है। आगे कहता है how would your answer is differ is goodwill calculate by capitalisation. Capitalisation से करना है आपको। The excess of annual average profit distribution over the reasonable return. Excess of average profit, तो यानी कैपिटलाइजेशन भी कौन सा बोल रहा है, सुपर वाला बोल रहा है। किसके अंदर एक्सेस होता है, सुपर वाले में होता है। और the capital employed same return 10% कह दिया इसने। तो सर सुपर profit तो था ही, अब रेट को रिवर्स करना है, 4000 है, रेट को रिवर्स करो क्या बनेगा, दस बटे में सौ बटे दस कितना आ जाएगा, आंसर देख लो, समझ रहे हो। अब निकाल लेते हैं हम अगला। कैपिटलाइजेशन में क्या होता है सर, सुपर profit इनटू में 100 divided by rate. Sir super profit कितना है, 4000 इंटू में 100 डिवाइडेड बाय रेट 10%, दैट इज दोनों आंसर डन। बताइए कोई डाउट?